अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं seasonalcookingwithnosheenashar और आज मैं आपके साथ चीज़ी white sauce pasta की आसान सी रेसिपी शेयर करूंगी। तो सबसे पहले हम pasta उबाल लेंगे। इसके लिए हमने खुले बर्तन में पानी उबलने के लिए रख दिया और इसके अंदर हमने एक चाय का चम्मच नमक और एक खाने का चम्मच कुकिंग oil का डाल दिया। पानी उबलने लगा तो इसके अंदर हमने 2 कप pasta डाल दिया। ये मैंने स्पाइरल मैक्रोनीस ली हैं। तकरीबन 8 मिनट में जो ये pasta है हमारा अच्छे से उबल चुका है। अब हम इसमें से पानी जो है इसको निथार लेंगे। अभी हम एक बर्तन में लेंगे 2 खाने के चम्मच olive oil या फिर आप 2 खाने के चम्मच butter भी ले सकते हैं। और इसके अंदर डालेंगे हम 1.5 खाने का चम्मच मैदा। मैदे को हमने भूनना है, तो इसके नीचे आंच जो है वो हम मीडियम टू लो रखेंगे और मुसलसल इसको हिलाते हुए हमने भूनते जाना है। मैदे को हमने इसका कलर चेंज होने तक और इसमें से जब तक खुशबू आने लगे तब तक हमने इसको भूनना है। मैदा भुन जाए तो इसके अंदर हमने 1.5 गिलास जो है वो दूध का शामिल करना है। दूध डाल के तो हम इसको, अ, अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। अगर इसमें गुठलियाँ बनना शुरू हो जाएं तो आप इस एक विस्क की मदद से अच्छे से इसको करें विस्क, ताकि जो, अ, है मैदा वो अच्छे से दूध के अंदर डिज़ोल्व हो जाए। अभी दरमियानी आंच पे हमने मुसलसल हिलाते हुए सॉस को गाढ़ा होने तक पकाना है। अब इसके अंदर 1/4 चाय का चम्मच मैंने लहसुन पाउडर का डाला है। आधा चाय का चम्मच हम काली मिर्च का डाल देंगे। 1 चाय का चम्मच तकरीबन मैंने नमक का डाला है इसमें। अच्छे से मिक्स करते जाएंगे सब चीज़ों को। अभी ये मैंने 6-7 स्लाइसेस लिए हैं चीज़ के और ये खोल के हम इसके अंदर डाल देंगे। आप कोई सा भी चीज़ इसके अंदर डाल सकते हैं। ये मैंने फ्रिज से निकाल के रख दिए थे ज़्यादा देर पहले के, तो वो मेल्ट हो चुके हैं। आप इसमें चेडर चीज़, मोज़रेला चीज़ जो भी डालना चाहें इसके अंदर डाल सकते हैं। चीज़ डालने के बाद इसको हम कुछ देर और पकाएंगे ताकि चीज़ जो है वो अच्छे से इसके अंदर, अ, मेल्ट हो जाए, मिक्स हो जाए अच्छे से।
अभी इसमें आप हस्बे ज़रूरत oregano डाल दें। Oregano डालते ही इसमें से बहुत ही अच्छी सी खुशबू आना शुरू हो जाती है। तो अब ये हमारी White Sauce जो है वो तैयार है। तो अब हमने जो pasta boil करके रखा था वो हम इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे। तो ये हमारा white sauce pasta जो है ये बनकर तैयार है। अब हम इसको सर्विंग डिश में निकाल लेंगे और एंड पे हम इसको ग्रीन लीव्स के साथ गार्निश कर लेंगे। तो ये थी white sauce pasta की आसान सी रेसिपी। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब कर दें। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।